आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो हमारा क्वेश्चन है, देखिए यहाँ बोला है give one example of a compound containing double bond and one containing a triple bond. आपको एग्जाम्पल देना है ऐसे कंपाउंड का जिसमें एक में तो double bond हो और एक में triple bond हो। तो बेसिकली देखो यहाँ पे ये double bond और triple bond का क्या मतलब है। अगर मैं कोई कंपाउंड इस तरीके से लूँ, अब इसके बीच में एक बॉन्ड है तो इसका जो बॉन्ड ऑर्डर है वो क्या है आपका वन, ठीक है। अब अगर ये double bond बनाता है तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है आपका टू। बेसिकली बॉन्ड ऑर्डर क्या है, नंबर ऑफ बॉन्ड्स जो ये फॉर्म करता है। अब अगर मैं इसके बीच में triple bond बनाऊं तो इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या हो गया, तीन हो गया। तो ये कह रहा है कि आपको ऐसे कंपाउंड बताने हैं जिसमें double bond और क्या हो, triple bond हो। मतलब अब double bond का मतलब बॉन्ड ऑर्डर आपका टू, बॉन्ड ऑर्डर आपका टू, triple bond का मतलब बॉन्ड ऑर्डर आपका थ्री, ये चीज़ है। देखो तो अब मतलब आपको ऐसे कंपाउंड्स बताने हैं जिसमें आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या आ रहा हो, दो आ रहा हो, एक में आपका बॉन्ड ऑर्डर टू आ रहा हो और एक में आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या आ रहा हो, तीन आ रहा हो, ठीक है। तो अब देखो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, लेट्स एक एग्जांपल लेते हैं हम यहाँ पे ऑक्सीजन का। मैं अगर O2 की बात करूँ तो O2 में मेरे कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ MO के अकॉर्डिंग तो मेरा क्या होता है, sigma one S two, sigma star one S two, फिर मेरा सिग्मा टू एस टू आता है, then sigma star two S two आता है, एंड then उसके बाद हमारा यहाँ sigma two P Z two आता है, फिर मेरा यहाँ पे pi two P X two आता है, then मेरा क्या आता है यहाँ पे pi two P Y two आता है, फिर मेरा यहाँ पे सिग्मा, यहाँ आपका क्या है, उसके बाद आपका pi star two P X is equal to pi star two P Y आता है। इस तरीके से सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स है, then two four six eight ten twelve fourteen and एक आपका यहाँ एक यहाँ, क्योंकि इसको हम हाफ फिल्ड करते हैं। अब अगर आप इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालो तो क्या होता है, half number of electrons in bonding minus number of electrons in anti bonding. अब ये जो स्टार वाले होते हैं ये आपके एंटी बॉन्डिंग होते हैं और ये आपके बॉन्डिंग होते हैं। तो ये मेरा क्या हो गया, हाफ बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, two four six eight ten, and anti bonding में कितने हैं, टू फोर फाइव सिक्स। तो यहाँ पे आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या आया, फोर बाई टू यानी कि टू। इसका मतलब क्या है कि इसके बीच में double bond होगा। अब मैं ऑक्सीजन और ऑक्सीजन का लिखूं तो देखो ये बॉन्ड भी इस तरीके से फॉर्म करते हैं कि इनका ऑक्टेट कंप्लीट रहे। तो जो मेरा ऑक्सीजन है वो कौन से ग्रुप का होता है, ग्रुप सिक्सटीन का। इसके पास सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six. Similarly इसका one two three four five six. तो ये क्या करता है, इस तरीके से double bond बनाता है और देखो इनका ऑक्टेट भी क्या है, कंप्लीट है। तो ये एक आपका एग्जाम्पल हो गया।
अब यहाँ पे बात करें जिनके बीच में triple bond है, तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ N2 की, N2 में 14 इलेक्ट्रॉन्स है। अगर मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ तो सिग्मा वन एस टू, फिर मेरा sigma star one S two and then sigma two S two, फिर मेरा यहाँ आता है sigma star two S two, फिर आपका यहाँ पे आता है pi two P X two, then is equal to pi two P Y two, फिर मेरा आता है sigma two P Z two. अब ये 14 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब यहाँ पे भी सेम फॉर्मूला है बॉन्ड ऑर्डर का, हाफ बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन्स है 2 4, यहाँ पे 6 8 10, और एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं यहाँ पे 4। तो बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया आपका सिक्स बाई टू यानी कि 3। तो मतलब यहाँ पे नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बॉन्ड बीच में triple bond एग्जिस्ट कर रहा है, 1 2 3 इस तरीके से। अब आप इसको ऐसे भी देखो, नाइट्रोजन ग्रुप 15 का है तो कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं 5, तो 1 2 3 4 5। सिमिलरली इस नाइट्रोजन का 1 2 3 4 5, तो ये क्या बनाते हैं triple bond. इस तरीके से क्या बनाते हैं triple bond, और यहाँ पे एक लोन पेयर होता है। अब इनका ऑक्टेट भी कंप्लीट है 6 7 8 और इस तरीके से। तो यानी कि ये दो एग्जाम्पल हुए यहाँ पे। एक तो आपका क्या हो जाएगा N2, जिसके पास क्या है आपका यहाँ पे ये triple bond बनाता है, ये क्या बनाता है triple bond बनाता है। और अगर आप इनका बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट कर लो तो वहां से भी आपको पता चल सकता है। और ये आपका O2 जो आपका क्या बना रहा है यहाँ पे double bond बना रहा है, ठीक है। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।